बच्चों, हम पढ़ रहे हैं कक्षा आठ का विज्ञान विषय का चौथा अध्याय, पदार्थ, धातु और अधातु। तो इस पाठ के पिछले भाग में हमने ये समझा था कि धातु और अधातु में कौन-कौन से भौतिक गुण पाए जाते हैं। इस भाग में हम ये समझेंगे कि धातु और अधातु जो होते हैं उनके रासायनिक गुण क्या होते हैं, किस तरह से ये अभिक्रिया करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले हम ले लेते हैं हमारे दो प्रश्न जो पिछले वीडियो में मैंने आपको होमवर्क के लिए दिए थे। पहला प्रश्न था हमारा, आघात वर्धनीयता किसे कहते हैं? तो आघात वर्धनीयता का अर्थ होता है कि पीटने पर फैलना, यानी कि धातु जो होती है उनको पीट कर जो है उनकी पतली चद्दरें बनाई जा सकती है। तो ये जो गुण होता है ये क्या कहलाता है? ये कहलाता है आघात वर्धनीयता। अगला प्रश्न है हमारा, अधातुएं सामान्यतः किस अवस्था में पाई जाती है? तो हमें पता है कि जो अधातुएं होती है वो ठोस, द्रव और गैस तीनों अवस्थाओं में पाई जाती है। अगर हम देखें कार्बन और सल्फर तो ये ठोस अवस्था में मिलते हैं, जबकि ब्रोमीन जो होता है ये द्रव अवस्था में पाया जाता है। इसके अलावा ऑक्सीजन, नाइट्रोजन आदि जो गैस है ये हमें गैसीय अवस्था में मिलती है। तो ये हो गए हमारे दोनों प्रश्नों के उत्तर। अब हम बढ़ते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो हम बात कर रहे थे कि जो धातु और अधातु होती है उनमें कौन-कौन से रासायनिक गुण पाए जाते हैं, यानी कि किस तरह से अभिक्रियाएं करती है। तो सबसे पहले हम देख रहे हैं इसकी ऑक्सीजन के साथ में अभिक्रिया। तो जो धातुएं होती है ये ऑक्सीजन के साथ में अभिक्रिया करके धातु के ऑक्साइड बनाती है। धातु जो होगी वो ऑक्सीजन से अभिक्रिया करेगी और धातु का ऑक्साइड बनाएगी। अगर हम उदाहरण की बात करें तो जो आयरन होता है ये ऑक्सीजन के साथ में अभिक्रिया करके आयरन का ऑक्साइड बनाता है। आपने देखा होगा कि जब हम किसी लोहे की वस्तु को थोड़े दिनों के लिए जो है बाहर खुले में छोड़ देते हैं तो उस पर जंग लग जाती है। वो जंग क्यों लगती है? क्योंकि ये जो लोहा होता है ये वायु के ऑक्सीजन के साथ में अभिक्रिया करके F E two O three यानी कि आयरन के ऑक्साइड का निर्माण कर लेता है। तो ये क्या हो रहा है कि इस वजह से लोहा जो है वो संक्षारित हो जाता है, धीरे-धीरे जो है वो गलने लगता है। इसके अलावा अगर हम बात करें मैग्नीशियम धातु की तो वो भी ऑक्सीजन के साथ में अभिक्रिया करके एम जी ओ यानी कि मैग्नीशियम के ऑक्साइड का निर्माण कर लेती है। अब ये तो हो गई कि इन धातुओं की जो है ऑक्सीजन के साथ में अभिक्रिया और इन्होंने क्या बना लिया, धातु का ऑक्साइड बना लिया। परंतु हमें ये नहीं पता है कि ये जो ऑक्साइड बना है इसकी प्रकृति अम्लीय है या क्षारीय है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, एक प्रयोग करके देखेंगे। क्या करेंगे हम कि जिस भी पदार्थ पर जो है वो जंग लगी हुई है तो उसको जो है खुरच कर अलग कर लेंगे। इस तरह से जो है हमने उस जंग को जो है किसी चाकू की सहायता से खुरच कर अलग कर लिया। अब क्या करेंगे हम, कि इसे हम एक परख नली में डाल देंगे और उसमें थोड़ा सा जल डाल देंगे और इसे अच्छे से हिलाएंगे। तो क्या हो जाएगा कि वो जो जंग है वो पानी में घुलेगी नहीं और वो कैसे रहेगी, निलंबित अवस्था में रहेगी। तो उस निलंबन को जो है हम एक प्लेट में या एक कटोरी में डाल लेंगे। अब क्या करेंगे, हम लिटमस पत्र की सहायता से इसकी जांच करेंगे कि ये जो विलयन बना है ये कैसा है, अम्लीय है या क्षारीय है। तो लिटमस पत्र जो है हम इसमें लाल लिटमस पत्र डालेंगे तो ये कैसा हो जाएगा, ये हो जाएगा नीले रंग का हो जाएगा। तो इससे हमें क्या पता चलेगा कि जो धातुओं के ऑक्साइड हैं वो क्या कर रहे हैं, लाल लिटमस को नीला कर रहे हैं, यानी कि इसकी प्रकृति कैसी है, इसकी प्रकृति है क्षारीय। तो हम कह सकते हैं कि जो धातुओं के ऑक्साइड होते हैं वो क्षारीय प्रकृति के होते हैं। तो ये हो गई धातुओं की अभिक्रिया। अब हम देखते हैं कि अधातु जो है ऑक्सीजन के साथ में कैसे अभिक्रिया करते हैं। तो अधातु भी ऑक्सीजन के साथ में क्रिया करके क्या बनाते हैं, ऑक्साइड बनाते हैं। उदाहरण के लिए सल्फर जो है वो ऑक्सीजन के साथ में अभिक्रिया करके सल्फर डाई ऑक्साइड यानी कि SO2 का निर्माण करता है। ये SO2 जब जल से अभिक्रिया करता है तो ये सल्फ्यूरस अम्ल H2SO3 बनाता है। अब हम इसको भी चेक करेंगे कि इसकी प्रकृति अम्लीय है या क्षारीय है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, एक प्रयोग करेंगे। लेकिन इस प्रयोग में हम क्या है, आग का उपयोग कर रहे हैं। तो इस प्रयोग को करते समय हमें थोड़ी सी सावधानी रखनी होगी या फिर हमें जो है अपने अध्यापक की उपस्थिति में ही इस प्रयोग को करना है। तो क्या करेंगे हम कि इस तरह से एक उद्दहन चम्मच लेंगे और उसके अंदर थोड़ा सा सल्फर चूर्ण ले लेंगे और इसे हम गर्म करेंगे और जैसे ही अच्छे से जलने लगेगा तो उसे हम तुरंत क्या करेंगे, एक कांच के जार में ले जाएंगे। उस कांच का जार जो है उसका ढक्कन भी होना चाहिए। तो जैसे हमने इस उद्दहन चम्मच को इसमें डाल दिया और ऊपर से ढक्कन लगा दिया तो इस जार के अंदर जो है वो गैस उपस्थित हो जाएगी, उसमें गैस जो है वो भर जाएगी। अब क्या करेंगे, हम इसमें थोड़ा सा जल डालेंगे और इसे अच्छे से हिलाएंगे ताकि क्या हो, गैस जो है वो जल में घुल जाए। उसके बाद में हम इसका परीक्षण करेंगे कि इसकी प्रकृति अम्लीय है या क्षारीय है। तो लिटमस पत्र के द्वारा जो है हम इसकी जांच करेंगे। ये जो विलयन बना है ये क्या करेगा, नीले लिटमस पत्र को लाल लिटमस पत्र में परिवर्तित कर देगा। यानी कि क्या होगी इसकी प्रकृति, इसकी प्रकृति हो जाएगी अम्लीय प्रकृति की। क्यों? क्योंकि इसका जो ऑक्साइड है वो क्या कर रहा है, नीले लिटमस को लाल कर रहा है। तो हम क्या कह सकते हैं कि अधातुओं के जो ऑक्साइड होते हैं उनकी प्रकृति कैसी होती है, अम्लीय होती है। तो क्या हो गया, धातु के ऑक्साइड जो होंगे वो क्षारीय हो जाएंगे और अधातु के जो ऑक्साइड हो जाएंगे वो अम्लीय प्रकृति के हो जाएंगे। तो ये हो गई धातु और अधातु की ऑक्सीजन के साथ में अभिक्रिया। अगली अभिक्रिया देखते हैं हम, अगली है जल के साथ में अभिक्रिया।
तो अधिकांश धातुएं जो होती है वो जल के साथ में अभिक्रिया करके धातु के हाइड्रोक्साइड बनाती है और हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करती है। अगर हम देखें सोडियम को, तो सोडियम क्या करता है, जल के साथ में अभिक्रिया करके सोडियम हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोजन गैस का निर्माण करता है। जो Na है वो H2 के साथ में अभिक्रिया करके NaOH बना रहा है और हाइड्रोजन गैस उत्पन्न कर रहा है। तो जो सोडियम है वो बहुत ही क्रियाशील धातु होती है और इसे जब हम वायु या जल में खुला छोड़ देते हैं तो क्या होता है, ये अभिक्रिया करके जलने लगता है। तो इसीलिए सोडियम धातु जो है उसे मिट्टी के तेल या केरोसिन में रखा जाता है, उसे हम हवा में खुला नहीं छोड़ते हैं। क्यों? क्योंकि ये जो है बहुत ही सक्रिय धातु है। अब हम बात करते हैं कि अधातु जो है वो जल से कैसे अभिक्रिया करती है। तो जो सामान्यतः अधातुएं होती है ये जल से अभिक्रिया नहीं करती है, लेकिन ये बहुत सक्रिय धातु होती है। जैसे कि फास्फोरस जो है वो एक बहुत ही सक्रिय धातु है और अगर हमने इसको वायु में खुला छोड़ दिया तो क्या करने लगती है, ये जलने लगती है। तो इसीलिए हम इसे किस में रखते हैं, इसे हम रखते हैं जल के अंदर, क्योंकि ये जल के साथ में जो है वो अभिक्रिया नहीं करती है, लेकिन वायु के साथ में ये अभिक्रिया करने लगती है। तो वायु से इसका संपर्क तोड़ने के लिए इसे जो है जल में डुबाकर रखा जाता है। चलिए अगली अभिक्रिया देखते हैं हम। अगली है अम्ल से अभिक्रिया। तो जो धातुएं होती है वो अम्ल के साथ में अभिक्रिया के हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करती है, जबकि जो अधातुएं होती है वो अम्ल के साथ में अभिक्रिया नहीं करती है। लेकिन अगर हम बात करें सल्फर की, तो जो सल्फर होता है ये क्या करता है, सांद्र नाइट्रिक अम्ल के साथ में अभिक्रिया करता है और क्या-क्या बनाएगा, सल्फर डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड और जल का निर्माण जो है वो करता है। तो जो धातुएं हैं वो क्या करेगी, अम्लों के साथ में अभिक्रिया करके हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करेगी, जबकि अधातुएं जो है वो अम्ल के साथ में कोई अभिक्रिया नहीं करती है। लेकिन इसका अपवाद क्या है, इसका अपवाद है सल्फर, क्योंकि ये क्या कर रहा है, सांद्र नाइट्रिक अम्ल के साथ में अभिक्रिया कर रहा है। अगली जो अभिक्रिया है वो है क्षारों के साथ में अभिक्रिया। तो जो धातुएं होती है वो क्षार के साथ में अभिक्रिया करके हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करती है। जो अधातुएं होती है वो भी क्षारों के साथ में अभिक्रिया करती है, लेकिन ये जो अभिक्रियाएं होती है ये बहुत ही जटिल होती है, जिनका अध्ययन जो है हम उच्च कक्षाओं में करेंगे। तो ये हो गई धातु और अधातु की अम्ल और क्षार के साथ में अभिक्रिया। चलिए अगली अभिक्रिया देखते हैं हम। अगली है विस्थापन अभिक्रिया। इस अभिक्रिया को समझने के लिए हम एक प्रयोग करेंगे। प्रयोग में हम क्या करेंगे, इस तरह से जो है पांच हम बीकर लेंगे जिनको हम चिन्हित कर देंगे, beaker A, B, C, D और ई। अब इन्हें इनमें हमें क्या डालना है, पहले बीकर में हम डालेंगे कॉपर सल्फेट और जिंक का टुकड़ा।
दूसरे बीकर में हम डालेंगे कॉपर सल्फेट का विलयन और एक लोहे की कील डाल देंगे। तीसरा विलयन जिसका नाम क्या है, बीकर सी, उसमें डालेंगे हम जिंक सल्फेट और तांबे की छीलन, कॉपर की जो छीलन है वो उसमें डाल देंगे। चौथे बीकर में हम लेंगे आयरन सल्फेट और तांबे की छीलन, और जो सबसे आखिरी बीकर बचा है उसमें डालेंगे हम जिंक सल्फेट और लोहे की कील डालेंगे। अब कुछ समय के लिए हम इनको रख देंगे। तो जब हम थोड़े समय बाद प्रेक्षण नोट करेंगे तो हम क्या देखते हैं कि जो हमारा सबसे पहला बीकर था, बीकर ए, उसके अंदर क्या अभिक्रिया होगी कि जिसमें हमने क्या डाला था, कॉपर सल्फेट और जिंक, तो उसमें क्या हो जाएगा, जिंक सल्फेट का विलयन बन जाएगा और कॉपर जो है वो अलग हो जाएगा। यानी कि जो हमारा नीले रंग का विलयन था वो कैसा हो जाएगा, रंगहीन हो जाएगा और कॉपर जो है वो अलग हो जाएगा। ऐसा क्यों हो रहा है, क्यों? क्योंकि जो बीकर ए था उसमें जिंक जो है उसने क्या करा, कॉपर सल्फेट के विलयन से कॉपर को विस्थापित कर दिया। तो इसीलिए जो कॉपर सल्फेट विलयन का जो नीला रंग था वो गायब हो गया और विलयन कैसा हो गया, रंगहीन हो गया। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि जो अधिक अभिक्रियाशील धातुएं होती है वो कम अभिक्रियाशील धातु को विस्थापित कर देती है। तो इस वजह से क्या हो रहा है कि ये जो हमारा यहाँ पर जिंक था उसने कॉपर सल्फेट से कॉपर को विस्थापित कर दिया, क्योंकि जिंक जो है वो कॉपर से अधिक क्रियाशील होता है, तो इस वजह से जो है अभिक्रिया हो रही है। इसी तरह से जो बीकर बी था उसके अंदर भी क्या होगा, ये अभिक्रिया संपन्न होगी। लेकिन अगर हम देखें सी, डी और ई बीकर तो उनके अंदर जो है कोई भी अभिक्रिया नहीं होती है। क्यों नहीं होती है? क्योंकि उनके अंदर जो है कम अभिक्रियाशील धातु जो है वो अधिक अभिक्रियाशील धातु को विस्थापित नहीं करेगा, क्योंकि क्या है, पहले से ही जो विलयन है उसके अंदर अधिक अभिक्रियाशील धातु है, तो उसकी जगह जो है कम अभिक्रियाशील धातु जो है वो नहीं ले पाएगा, और इसलिए जो है जो बीकर सी, डी और ई है इनमें कोई भी अभिक्रिया संपन्न नहीं होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं हम धातुओं के उपयोग में। तो धातुओं का उपयोग जो है वो हम अपने दैनिक जीवन में भी करते हैं अनेक कार्यों के लिए, और उद्योगों में भी इनका उपयोग किया जाता है। सबसे पहला जो उपयोग है वो है कि भोजन पकाने के बर्तनों में धातु का उपयोग किया जाता है। हम देखते हैं रसोई घर में हम जो भी बर्तन काम में लेते हैं, कढ़ाई, कुकर आदि, ये सब किसके बने होते हैं, ये धातु के बने होते हैं। अगला उपयोग है कि बिजली के उपकरण, रेडियो, फ्रिज, टीवी आदि जितनी भी जो मशीनें हैं वो सब किससे बन रही है, वो बनती है धातुओं से। और इसके अलावा इनमें जो तार काम में लिए जाते हैं वो भी किससे बनते हैं, वो भी बनते हैं धातुओं से। अगला उपयोग है कि घरों में वर्षा तथा धूप से बचने के लिए एल्यूमिनियम और लोहे की चादरों का उपयोग किया जाता है। हम क्या करते हैं, धूप से या बारिश से बचने के लिए जो छतें होती हैं उनके ऊपर टीन शेड लगवा देते हैं, जिससे क्या हो रहा है कि हमारा जो है वर्षा और धूप से बचाव होता है। तो वो जो चादरें बनी हुई है वो भी किसकी है, धातु की है। अगला उपयोग है सोना, चांदी तथा टिन का उपयोग आभूषण तथा सिक्के बनाने के लिए किया जाता है। हम देखते हैं सोने और चांदी के आभूषण बनाए जाते हैं और टिन जो है उसका उपयोग किसमें किया जाता है, सिक्के बनाने में।
नेक्स्ट है कि जो पारा होता है एच जी, इसका उपयोग थर्मामीटर में किया जाता है। थर्मामीटर में क्या, किस, कौन सी धातु का उपयोग हो रहा है? पारे का, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, क्योंकि पारा जो है वो सामान्य ताप पर भी द्रव अवस्था में पाया जाता है और जैसे ही तापमान बढ़ता है तो जो पारे का लेवल होता है वो थर्मामीटर में ऊपर बढ़ता हुआ दिखाई देता है। अगला है कि जो सोडियम धातु होती है इसका उपयोग सोडियम क्लोराइड यानी कि जो साधारण नमक होता है, हम रोज़ खाने में जो नमक काम में लिए, लेते हैं उसमें किसका प्रयोग होता है? सोडियम का। इसके अलावा जो खाने का सोडा होता है सोडियम बाइकार्बोनेट, इसमें भी सोडियम का उपयोग किया जाता है। तो ये हो गए हमारे धातुओं के उपयोग। अब हम देखते हैं अधातु जो है वो किस किस उपयोग में ली जाती है। तो सबसे पहला जो है वो है सल्फर। इसका उपयोग जो है अम्ल औषधियाँ या फिर बारूद आदि यानी कि जो विस्फोटक पदार्थ होते हैं उनको बनाने में किया जाता है। अगला उपयोग है लाल फास्फोरस जो है इसका उपयोग किया जाता है दिया सलाई पटाखे आदि बनाने में, जो माचिस आदि होती है उनको बनाने में इस लाल फास्फोरस का उपयोग किया जाता है। ग्रेफाइट जो है इसका उपयोग सेलों में इलेक्ट्रोड बनाने के लिए किया जाता है। आपने देखा होगा सेल जब हमारा ख़राब हो जाता है उसको हम खोलते हैं तो उसके अंदर एक काले रंग की रॉड निकलती है, वो किसकी बनी हुई होती है? वो ग्रेफाइट की होती है। इसके अलावा जो हम लिखने के लिए पेंसिल काम में लेते हैं तो उसके अंदर जो ब्लैक कलर का हमें पदार्थ दिख रहा है वो भी क्या है? वो ग्रेफाइट का होता है और ये लेड की जगह उपयोग में लिया जाता है। पहले इसके लिए लेड का प्रयोग होता था, लेकिन अब हम किसका प्रयोग करते हैं? इसमें ग्रेफाइट धातु का उपयोग करते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें आयोडीन की, तो आयोडीन जो है वो एक एंटीबायोटिक के रूप में घावों पर लगाई जाती है। टिंचर आयोडीन जो दवाई आती है उसमें आयोडीन का उपयोग किया जाता है। तो ये क्या हो गए? ये हो गए हमारे धातु और अधातु के उपयोग। यहाँ पर जो है हमारा ये पाठ भी पूरा हो गया है। अब अगले भाग में हम मिलेंगे इस पाठ के अभ्यास प्रश्नों के साथ में। तब तक आप पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। धन्यवाद।